और बिल्कुल ही लेटेस्ट ऑफरिंग है यहाँ पे रॉयल एनफील्ड के तरफ से। और ये ग्रे कलर वाला वेरिएंट है, तो अभी आपको हम इसका वॉक राउंड देने वाले हैं। अगर आपने भी फ्रेंड्स यहाँ पे इस बाइक को परचेस करने का प्लान बनाया था तो आप देख लें, क्योंकि ये बिल्कुल ही फ्रेश लुक्स में भी आ रहा है। और इसका फ्रेंड्स वाइट कलर का वीडियो हमने कर रखा है, तो आप उसे जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके Bell icon को प्रेस कर दे, ताकि कोई भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और बाइक अपडेट्स आपकी मिस ना हो जाए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे इसके लुक्स के बारे में। तो राइट हैंड साइड से भी आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको ब्लैक और रेड और ग्रे कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है। तीन कलर्स का यूज़ किया है इस, इस ऑप्शन में कंपनी ने। यहाँ पे आपको 411 की बैजिंग मिलती है टैंक में, बिग साइज से, जो देखने में काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है। और इस साइड में यहाँ पे आपको रॉयल एनफील्ड की बैजिंग मिलती है रेड में ब्लैक से। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं टैंक का, तो टैंक काफ़ी मस्कुलर लग रहा है। आप शोरूम पे आके देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा से यहाँ पे पता लग पाएगा। बाकी यहाँ पे आपको ब्लैक में रेड का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाता है। और इस साइड से अगर बात करते हैं तो टेल लाइट्स का आप डिज़ाइन देख पा रहे होंगे, फुल्ली एलईडी में टेल लाइट्स कंपनी आपको दे रही है। इंडिकेटर्स यहाँ पे आपको मिल जाता है बल्ब में। और पूरे यहाँ पे ऑफ रोडिंग वाले पैटर्न्स के टायर्स का यूज़ किया गया है। रेयर में आपको 120 सेक्शन का टायर मिलता है, 120 बाई 90 का 17 इंच का। और ये पूरा ब्लॉक पैटर्न वाले टायर्स रहते हैं। सीएट कंपनी का आपको टायर्स कंपनी ऑफर कर रही है। एग्जॉस्ट जो है वो आपको यहाँ पे पूरा लॉन्ग डिज़ाइन में एग्जॉस्ट कंपनी ऑफर कर देती है। और टेल का पोर्शन जो है वो काफ़ी स्पोर्टी लग रहा है, बैक से आप देख पा रहे होंगे। और बल्ब में इंडिकेटर्स कंपनी आपको यहाँ प्रोवाइड कर देती है। रेयर में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है, जो कि यहाँ पे डुअल चैनल एबीएस आपको इसमें कंपनी प्रोवाइड करती है। स्पोक में आपको व्हील्स मिल जाता है और इसका जो टायर्स है वो यहाँ पे ट्यूब्ड टायर आपको मिलता है, ट्यूबलेस टायर्स आपको इसमें नहीं मिलेगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें स्पोक पे व्हील्स मिल रहा है तो उसमें ट्यूबलेस टायर्स यहाँ पे आपको कंपनी नहीं ऑफर कर पाएगी। और इंजन जो है वो सेम आपको मिलता है जो कि कंपनी हिमालयन में प्रोवाइड कर रही है, तो इंजन में कोई भी चेंजेस नहीं आया है, सेम रिफाइनमेंट आपको मिलेगा। आपको एक बार हम मीटर कंसोल जो है वो दिखा देते हैं। तो मीटर यहाँ आप देख पा रहे होंगे सेम मीटियोर वाला आपको कंपनी प्रोवाइड कर देती है, जिसमें कि गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर वगैरह आपको सब मिल जाता है। फुल स्वाइप मार के मीटर जो है वो स्टार्ट होता है और टाइम यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा। Gear positioning indicator, trip meter वगैरह सब मिल जाता है। यहाँ low battery reminder, low fuel reminder और की जो है वो आपको सेम मिलता है, क्लासिक वाला जो डिज़ाइन में कंपनी दे रही है वही। स्क्रैम 411 की बैजिंग मिलती है मीटर के बगल में। और यहाँ पे आपको इंजन किल स्विच, सेल्फ का स्विच और डेडिकेटेड एक हैजार्ड लाइट का आपको स्विच दिया गया है। तो आपको हम स्टार्ट करके इसका एग्जॉस्ट नोट जो है वो एक बार सुना देते हैं, ताकि आपको आइडिया लग पाए कि एग्जॉस्ट जो है वो कंपनी कैसा प्रोवाइड कर रही है। तो सेम एग्जॉस्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है, क्योंकि इंजन सेम है तो एग्जॉस्ट नोट में भी कोई भी यहाँ पे चेंजेस नहीं है। बाकी पास का एक स्विच मिल रहा है आपको यहाँ पे, हाई बीम लो बीम का इंडिकेटर्स का स्विच, हॉर्न आपको सुना देते हैं एक बार।
तो काफ़ी लाउड यहाँ पे हॉर्न आपको मिल जाता है और साइड लुक कुछ ऐसा आ रहा है यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड से। तो ये बस एक यहाँ पे वॉक राउंड वीडियो है, इसका डिटेल रिव्यू जल्दी चैनल पे आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सीट का आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लेंथ काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है आपको और राइडर के लिए काफ़ी स्पेस दिया गया है, काफ़ी कंफर्टेबल है। लॉन्ग राइड्स वगैरह आप करना चाहते हैं तो आप इस बाइक से ईजिली कर पाएंगे। कंफर्ट को लेकर कोई भी इशू नहीं रहने वाला। और फिट एंड फिनिशिंग की जो क्वालिटी का यूज़ किया गया है वो भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे काफ़ी मतलब जो है ना रफ लुक आपको देखने को मिलेगा बाइक में, पूरा स्क्रैम्बलर वाला फील मिलने वाला है इस बाइक से आपको। ओपन चेन सिस्टम आपको दिख रहा होगा, साड़ी गार्ड वगैरह सब कंपनी लगा के प्रोवाइड कर देती है। रहा बात एसेसरीज़ का, तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा कि क्या क्या एसेसरीज़ आया है। अभी फ़िलहाल के लिए आप बाइक देख लें, राउंड शेप में मिरर्स आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी एक अच्छा लुक देता है बाइक को। और फ्रंट में यहाँ पे जो लाइट्स है वो आपको हम दिखा देते हैं। फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक्स का यूज़ किया गया है जो कि यहाँ पे फोक प्रोटेक्टर्स के साथ आता है, जिससे कि मड वगैरह जो है वो अंदर नहीं जाएगा और आपका जो टेलीस्कोपिक फोक्स है उसका लाइफ बढ़ जाता है। यहाँ पे आपको फ्रंट में जो टायर्स है वो सेम मिलता है सी एट वाला ही, और फ्रंट में 19 इंच के व्हील्स का यूज़ किया गया है, पीछे में 17 इंच का व्हील मिलता है, तो पूरा स्क्रैम्बलर वाला आपको लुक मिलेगा। और फ्रंट में यहाँ पे आपको रॉयल एनफील्ड की बैजिंग मिल जाती है, छोटा सा ग्रे कलर में रेड कलर का ग्राफिक्स दिख रहा होगा। और इंडिकेटर्स जो है वो बल्ब में मिलता है। पार्किंग लाइट आपको एलईडी में कंपनी दे रही है और पूरा राउंड शेप में आपको यहाँ पे लाइट्स देखने को मिलता है। कैथलेटिक कन्वर्टर आप देख पा रहे होंगे, रॉयल एनफील्ड की बैजिंग आपको दिख जा रही है। और फ्रंट का जो व्हील है वो भी सी एट का ही आपको मिल जाता है। सेम कंपनी का टायर्स का कंपनी ने यूज़ किया है। 90 यहाँ पे 100 सेक्शन का आपको टायर जो है वो मिलता है, हंड्रेड बाई नाइन्टी का 19 इंच का। तो ये था एक यहाँ पे छोटा सा वॉक राउंड वीडियो इस बाइक का। मैं होप करता हूँ आपकी सभी डाउट्स क्लियर हो गई हो। अगर फिर भी आपको कुछ पूछना है तो नीचे comment सेक्शन खुला है, comment करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए I am Satyam Gupta signing off. Thank you friends.